हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। तो अब आप लोगों के पास कुछ ही घंटों का समय बचा है और कुछ घंटों के बाद आप लोगों का उर्दू का बोर्ड एग्जाम होने वाला है। मुझे पता है आप लोग इस वीडियो पे तभी आए हो जब आप लोगों को वीडियो की जरूरत है। पूरा साल बीत चुका है और आप लोगों ने पूरे साल पढ़ाई नहीं करी है। बस आप लोग ये सोचते हैं कि उर्दू है, दो तीन बार पढ़ लेंगे, चार बार पढ़ लेंगे, हो जाएगा। ऐसा नहीं है भाई, ठीक है। उर्दू में भी बच्चे फेल होते हैं, ठीक है ना। और आप लोगों को अच्छे से पढ़कर जाना है। और देखिए इस वीडियो में हम जो है आप लोगों को करवा रहे हैं दो हज़ार तेईस चौबीस, यानी इस साल केवल और केवल जैक बोर्ड ने एक मॉडल सेट जारी किया था जिसमें आप लोगों का ऑब्जेक्टिव भी है और सब्जेक्टिव भी है। तो आज का वीडियो हमारा सब्जेक्टिव का टोटल सवालों को हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी हमने करवा दिया है उन लोगों के लिए जिसने देखा उसका तैयारी हो गया होगा, लेकिन उनको वीडियो मिल नहीं रहा है। कोई ग्रुप ए ढूंढ रहा है, कोई ग्रुप बी ढूंढ रहा है, कोई ग्रुप सी ढूंढ रहा है, क्योंकि तीन पार्ट में सब्जेक्टिव को बांटा गया है। आज के इस वीडियो में सारा सब्जेक्टिव को हम एक ही जगह पे कर देंगे, ठीक है, ताकि आप लोगों का हेल्प हो पाए, आप लोगों का समय बर्बाद ना हो पाए। लेकिन अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हो तो आपको एक मिनट मुझे देना होगा। एक मिनट में हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं, ज़्यादा बकाओगे पूरा तैयारी खराब हो जाएगा। इसलिए ध्यान से हमें एक मिनट समय दे दो, हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। एक पहला बात क्या है कि सबसे पहले आप लोग इस वीडियो में जो वीडियो आप देख रहे हो ना, इसमें आपको ऑल सब्जेक्टिव कंप्लीट करा दिया जाएगा, ठीक है, ये model paper का। इसके अलावा भी और भी आपको वीडियो देखकर जाना होगा एग्जाम के लिए। तो वीडियो बहुत ज्यादा अपलोड होगा जिसके कारण आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। इसके लिए आप क्या करना, आप अपने उर्दू वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। उर्दू वाला WhatsApp group का लिंक कहाँ मिलेगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है, पहला काम। दूसरा बात है, आपको पता कैसे चलेगा कि आपके लिए वीडियोज आता है, तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटी का आइकन आएगा उस पर क्लिक करोगे, फिर ऑल लिखा आएगा, ऑल को सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए वीडियो बन रहा है। तीसरा बात ध्यान से सुन लीजिए। तीसरा बात क्या है, अगर कोई आपको और विशेष जब आपको परेशानी होगी, कोई ऐसा बात होगा, इमरजेंसी बात होगा, तो पूरा बात लिख करके ही आप हमें व्हाट्सएप पे भेजेंगे। हाय हेलो बाय ये मत कीजिएगा, आप अपना नाम लिखिएगा, आपका क्या समस्या है पूरा लिख करके आप हमें भेजिएगा व्हाट्सएप पे, ठीक है, हम आपके लिए हमेशा तत्पर हैं। इसके अलावा और हम एक बात आपको बता देना चाहते हैं कि आप लोगों के साथ जो है ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव सबका प्लेलिस्ट बना दिया गया है, ठीक है। उर्दू का अलग से प्लेलिस्ट ही बना दिया गया है, आपको कहीं पूरा यूट्यूब में चारों बगल गोल गोल घूमने की जरूरत नहीं है। आप हमारे व्हाट्सएप पर सिर्फ हाई लिख कर भी भेजोगे ना तो आपको लिंक मिल जाएगा आपको वहाँ पर, ठीक है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट पहुँच सकते हो, या नहीं तो हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, तो वो लिंक को भी सेव करके रखना है आपके पास, ठीक है। तो ये था हमारा जरूरी इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए बहुत जरूरी है। तो चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं। देखिए सब्जेक्टिव में क्या है, सबसे पहले ग्रुप ए को डिस्कस किया गया है। ग्रुप ए में बोल रहा है कि दो गुना छः, यानी ये छोटे छोटे सवाल है, इसमें आप लोगों को दो नंबर के लिए सवाल पूछा जाएगा, ठीक है। सभी सवाल जैक बोर्ड का ओरिजिनल क्वेश्चन है ये, ठीक है, याद कर लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेगा, बिल्कुल बनेगा, ठीक है। तो इसको अच्छे से देख कर जाइएगा, छोड़ कर तो बिल्कुल भी मत जाइएगा। यहाँ पर आप देख लो, सबसे पहले जो क्वेश्चन है यहाँ पर थर्टी वन है, thirty two, thirty three, thirty four and thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, यानी कि टोटल यहाँ से हम लोग जो है आठ सवालों को डिस्कस करने वाले हैं ग्रुप ए में। किसमें? ग्रुप ए में। तो सभी सवालों को हम एक बार पढ़ के सुना देते हैं ताकि आप लोग को यकीन हो जाए। हम बार बार इस पीडीएफ पे नहीं आएंगे, ठीक है, डायरेक्ट आपको आंसर वाले पीडीएफ पे ले जाएंगे। तो एक एक बार हम इसको सरसरी निगाहों से पढ़ देते हैं, ठीक है। अफसाना किस सदी की आगाज़ की पैदावार है? अंग्रेज़ों का चेहरा देखकर देख लेने से देख लेने पर उस्ताद मंगू की क्या हालत होती है? रजनी के कितने भाई बहन थे? सर सैयद को बचपन में किसने पाला था? राम सहाय मल और भागमती आपके निसाब में से शामिल किस ड्रामे का किरदार है? उसके बाद है आपका गांधी जी, गांधी जी का रफ़ीक यानी दोस्त का असल का असल में किसका दोस्त है? मुहावरा आंख बचाने का क्या माने हैं? लफ्ज़ हंसना की ज़िद क्या है? तो ये था सवाल। चलिए इसके आंसर को देख लेते हैं।
तो चलिए हम लोग इसके आंसर के पास आ चुके हैं और यहाँ पे देख पा रहे हो सभी सवाल मैंने यहाँ पे लिख दिया और आंसर भी लिख दिया, तो आप लोग इसको फटाफट नोट करते जाना, ठीक है मेरे भाई, फटाफट इसको नोट करते जाओ। सबसे पहले देखो यहाँ पे मैंने लिखा है अफसाना किस सदी की आगाज़ की पैदावार है, तो अफसाना बीसवीं सदी की आगाज़ की पैदावार है। राइटिंग थोड़ा ख़राब है क्योंकि मेरा उर्दू सब्जेक्ट नहीं है, तो जिसका सब्जेक्ट होता है ना वो राइटिंग उसका अच्छा होता है, ठीक है, इसलिए थोड़ा राइटिंग को मैनेज करना है। उसके बाद आइए दूसरे सवाल पे। दूसरे सवाल में कह रहा है कि अंग्रेज़ों का चेहरा देख देख लेने पर उस्ताद मंगू की क्या हालत होती थी। तो देखिए इसके जवाब में आपको लिखना है यहाँ पे कि अंग्रेज़ों, ठीक है ना, कि अंग्रेज़ों, ध्यान दीजिएगा कि अंग्रेज़ों का चेहरा देख लेने पर उस्ताद मंगू को मतली सी आ जाती थी। क्या है, मतली की तरह आ जाता था, ठीक है। चलिए इतना हड़बड़ी में आप लोग को पढ़ा रहे हैं ना दोस्तों कि देखिए मैंने ठीक से पीडीएफ भी नहीं बनाया, जैसे तैसे फ़ोटो खींच करके बस आप लोगों को पढ़ाने बैठ गए हैं, क्योंकि समय नहीं है ना, दो दिन का समय बचा है। रजनी के कितने भाई बहन थे, तो रजनी के पांच भाई बहन थे, ठीक है, रजनी पांच भाई बहन थे। उसके बाद देखिए चौंतीस नंबर में कहा सर सैयद को बचपन में किसने पाला था, तो सर सैयद को माँ बीबी ने पाला था। किसने पाला था? माँ बीबी ने। क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टी फाइव में कह रहा है राम सहाय मल और भागमती आपके निसाब में से शामिल किस ड्रामे का किरदार है, तो राम सहाय मल और भागमती ड्रामा आजमाइश का किरदार है, ठीक है। पहले क्वेश्चन को हम इसलिए पढ़ देते हैं ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो, ठीक है। छत्तीस नंबर देखिए, छत्तीस नंबर में कह रहा है गांधी जी का रफ़ीक यानी कि दोस्त का असल में असल में किसका दोस्त था, तो गांधी जी का रफ़ीक दोस्त यानी असल में किसका दोस्त था, मझले भाई का दोस्त था। किसका दोस्त था? मझले भाई का दोस्त था, ठीक है। इतना ही याद रखिए ना, बाकी तो आप बनाकर खुद ही वहाँ पे लिख लोगे, ठीक है ना। थर्टी सेवन में देखिए, थर्टी सेवन में कह रहा है मुहावरा आँख बिछा आँख बिछाने का आ, क्या माने है, तो मुहावरा आँख बिछाने का माने है कि किसी क्या किसी का बेसब्री से इंतज़ार करना, किसी का बेसब्री से इंतज़ार करना। उसके बाद है हमारा लफ्ज़ हंसना की ज़िद यानी उल्टा क्या है, तो लफ्ज़ हंसना का ज़िद है रोना, लफ्ज़ हंसना का ज़िद है रोना। तो ये हमारा ग्रुप ए कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं हम लोग ग्रुप बी की तरफ। तो चलिए हम लोग आ चुके हैं ग्रुप बी में। ग्रुप बी में देखिए कुछ सवाल यहाँ पे दिया गया है, सभी सवालों को हम लोग देखेंगे, ठीक है, बारी बारी से। तो यहाँ पर हम लोग फिर उसी प्रकार से आपको सवाल पढ़कर दिखा देते हैं कि जो हम सवाल करवाने वाले हैं आपको हैंड नोट्स में, वो सब आप लोगों के model paper से, ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए। पहला सवाल देखिए क्या है, इस्लाम के मुताबिक औरत को अपने माल माल और जायदाद पर किस तरह का हक हासिल है और इसे विरासत में किस तरह वर्सा मिल सकता है, ठीक है, ये हो गया। गज़ल में आमतौर पर कितने अशआर होते हैं और गज़ल का पहला शेर क्या कहलाता है। दुनिया मेरी बला से जाने महंगी है या सस्ती है, मौत मिले तो मुफ्त में ना लूँ, इसके बारे में लिखना है। तो आप लोग देख लीजिए क्या सवाल है, कितना है total, thirty nine, thirty, forty, forty one, forty two, forty three, forty four, forty five, forty six, यानी कि हम लोगों को फोर्टी सिक्स तक ग्रुप बी में डिस्कस करना है। तो चलिए ग्रुप बी को डिस्कस करते हैं।
तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं ग्रुप बी में, और ग्रुप बी में जो सवाल है वो आप देख पा रहे हो। सवाल में कह रहा है इस्लाम के मुताबिक औरतों को अपने माल और जायदाद पर किस तरह का हक हासिल है और इसे विरासत में किस तरह वर्सा मिल सकता है। देखिए, यदि आप लोगों को पीडीएफ फाइल अभी तक नहीं मिला है, अगर आप लोगों को उर्दू वाले पीडीएफ फाइल की ज़रूरत है, अगर उसको क्वेश्चन का पीडीएफ आपको नहीं मिला है, तो वो पीडीएफ फाइल ना हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध करवा देंगे। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओ, वहाँ पे ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम को भी, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से जाकर के अपना सारा पीडीएफ आप ले लेना, ठीक है। चलिए आंसर पे आ जाते हैं। आंसर में कह रहा है इस्लाम के मुताबिक औरत अपने माल से हर एक जायदाद खरीद सकती है और जो चाहे वो जो चाहे उसको बेच सकती है। वह मर्द के हर किस्म के जायदाद को जायदाद के हिस्सा हिस्सा होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, हिस्सा और वसीयत और शफ कर सकती है, ठीक है। वह रिश्तेदारों और शौहर की जायदाद में से तरतीब विरासत वर्षा, है ना, तरतीब विरासत वर्षा पा सकती है, ठीक है। इसको आप लोग पढ़ लेना, लिख लेना। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं बाबू फोर्टी पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में देखो क्या कह रहा है। फोर्टी में कह रहा है कि गज़ल में आम तौर पर कितने अशआर होते हैं और गज़ल का पहला शेर क्या कहलाता है। ये सब model paper से, ये मत समझिएगा हम लिखे हैं। क्वेश्चन आप लोग पहले डाउनलोड कर लो, अब बाद में आप मेरा वीडियो देखना, ठीक है, अगर विश्वास नहीं है तो, तो पहले आप लोग डाउनलोड कर लेना क्वेश्चन, ठीक है। बहुत लोग सोचेंगे कि हम अपने से लिख के दिखा रहे हैं, नहीं हमारा नहीं है, model paper का क्वेश्चन है। गज़ल में आमतौर पर पाँच या सात शेर होते हैं, लेकिन कई गज़लों में ज़्यादा अशआर भी मिलते हैं। गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं मतला कहलाता है। ये कभी-कभी objective में भी पूछता है कि गज़ल का वह शेर जिसके दोनों अशार हम दोनों मिसरे हम काफिया होते हैं क्या कहलाते हैं, तो उसको मतला कहते हैं। तो ये objective में भी कभी-कभी आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है मेरे भाई। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं बाबू फोर्टी वन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में देखो क्या कह रहा है। कह रहा है कि दुनिया मेरी बला से जाने महंगी है या सस्ती है, मौत मिले तो मुफ्त में ना लूँ, हस्ती की क्या हस्ती है, मंदरजा बाला शेर को की तशरीह करें, ठीक है। चलिए इसकी तशरीह करते हैं। इस वक्त जो शेर है मेरे सामने तशरीह तलब है, वो या याशीट के इमाम शायर शायर फ़ानी बदावी के गज़ल का मतला है। पेश नज़र शेर में फ़ानी कहते हैं कि दुनिया महंगी है या सस्ती है ये मैं नहीं जानता, मुझे मुफ्त की कोई चीज़ नहीं चाहिए, यहाँ तक कि आ, मौत भी अगर मुझे मुफ्त में मिले तो मैं ना लूँ, ठीक है भैया, मुफ्त में क्या, ऐसे भी कोई देगा तो कोई नहीं लेगा, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पे आओ। खुदा और हुस्न के दरमियान गुफ्तगू की खैर ज़मीन वासियों को किस तरह हुई है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये सवाल पूछता है एग्जाम में, ठीक है। खुदा और हुस्न के दरमियान गुफ्तगू की खैर पहले चांद ने सुनी, चांद ने आसमान पर शब को खबर दी, सितारा सुबह ने ये बात सुबह को बताई और सुबह से शबनम को मालूम हुआ और शबनम के ज़रिए क्या हुआ, और शबनम के ज़रिए इस गुफ्तगू की खबर ज़मीन के बाशियों को हुई। ठीक है, तो ये उसका आंसर हो गया, इसको आप लोग नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर आते हैं बाबू 43 में, है ना। क्वेश्चन नंबर 43 में देखो क्या कह रहा है, कह रहा है परदेश में, परदेश में वतन से आने वाले शख्स से शायर बेताब होकर क्या क्या पूछता है। ठीक है, तो देखो इसके आंसर में क्या लिखेंगे, शायर परदेश में अपने वतन से आने वाले से बेताब होकर हालात को दरियाफ्त करता है। शायर वतन लोगों, लोगों वहाँ की रंगीन फ़िज़ाओं, मंदिर, मस्जिद, हवाएं, घटाएं, पेड़, तालाब, पहाड़े, पहाड़, अपने दोस्तों से, अपने दोस्तों सभी चीज़ों के बारे में दरियाफ्त करता है। क्वेश्चन नंबर 44 पे आओ। 44 में कह रहा है कि आपकी किताब गुलजार उर्दू से आपके निसाब में शामिल अफसाना आईसीएस में वहीद गांव पहुंचने से पहले क्या सोचता है। ये भी सवाल आपके model paper में भाई, सब सवाल इंपॉर्टेंट है, सब देख के जाइएगा। वहीद गांव जाने से पहले सोच रहा था कि बेगम को गांव और वहां का रहन सहन पसंद आएगा या नहीं, या घर वालों को उनका बेपर्दा रहना पसंद आएगा कि नहीं। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 पे आइए। 45 में था मंदरजा ज़ैल कहावतों में से किन्हीं तीन के माने बताना है, तो हम तो सबका बता देते हैं बाबू, कौन सा एग्जाम में आ जाएगा कौन जानता है। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, जो जुल्म करके बाद, जुल्म करने के बाद दूसरों को डांटता है। ठीक है, हो गया। बी ऑप्शन में देखिए क्या है, बी में कह रहा है कि आम के आम गुठलियों के दाम, यानी कि डबल मुनाफा। ठीक है, उसके बाद है हमारा सी ऑप्शन, एक अनार सौ बीमार, यानी जो तादाद में कम और मांग में ज़्यादा हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर डी में आइए, एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है, एक बुरा आदमी पूरे कौम को रुसवा कर देता है, ये इसका माने हो गया। आ, बंद, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, यानी जाहिल किसी, किसी अच्छी चीज़ की कदर नहीं करता है, ये इसका क्या हो गया बाबू, माने हो गया। ठीक है, तो सबका माने हमने यहाँ पे लिखवा दिया है। आइए 46 में, क्वेश्चन नंबर 46 में देखिए कह रहा है कि बीमारी की छुट्टी के लिए अपने प्रिंसिपल के नाम एक दरख्वास्त लिखें। देखिए model paper में पहले ये सब नहीं आता था, लेकिन अब आया है, इस साल दिया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको देख कर जाना है आपको। ठीक है, आ, कैसे लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे लिख दिए हैं बखिदमत जनाब हेडमास्टर गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिबगंज, ये हमारे ज़िला का नाम है बाबू। ठीक है, आप लोग अपने ज़िला का नाम देना, आपका जो शहर है आप अपने शहर का नाम लिखना, हम साहिबगंज शहर से हैं तो हमने साहिबगंज लिखा है। ठीक है, जनाब आला, मौदबाना गुजारिश है कि मैं आपके ज़ेर साया दस जमात का तालिब इल्म हूँ। मुझे कल रात से सख्त बुखार है, ठीक है, जिसकी वजह से मैं जिसकी वजह से मैं आज स्कूल नहीं आ सकूँगा, ठीक है। मेहरबानी मेहरबानी फरमा कर मुझे तीन दिन की रुखसत इनायत करें, ठीक है। आपकी ऐन नवाजिश होगी। आपका तालिब फरमा, यहाँ पर अपना अच्छा सा नाम लिख दीजिएगा, ठीक है, हाँ लिख दीजिएगा, हो जाएगा। तो हमने जो है यहाँ पे अभी तक में ग्रुप बी को कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग जाने वाले हैं ग्रुप सी की तरफ। चलिए हम लोग आ चुके हैं ग्रुप सी में। और ये जो ग्रुप सी है ना बाबू, ये पाँच नंबर वाले सवाल आते हैं, चार ठो सवाल एग्जाम में पूछा जाएगा। अगर यहाँ पे आप लोगों को देख, लेकिन दिया गया है दो चार छः सवाल, यहाँ से अगर फिफ्टी परसेंट भी आपका आ जाता है model paper से, तीन सवाल भी आ जाता है तो उर्दू में पंद्रह नंबर तो आप यहीं से ले लोगे। तो इसलिए सबसे पहले प्राथमिकता है कि आप लोगों को इसको कंप्लीट करना है, ठीक है, हर हाल में, चाहे आप जैसे कर सकते हो। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि फेल फेल की कितनी किस्में होंगी और कौन इनमें से किन्हें तीन की तारीफ़ लिखना है, ठीक है। तो इसको हम लोग कर लेंगे कंप्लीट इसी वीडियो में। सर सैयद अहमद खां के बारे में आप क्या जानते हैं, इसको लिखना है, इसको भी हम लोग इसी वीडियो में देखेंगे। उलमा इकबाल की ज़िंदगी पर अपने अल्फाज की रोशनी डालें, इसको भी हम लोग इसी वीडियो में लिखेंगे, ठीक है। अब बचता है देखिए क्या बच गया है आपका, आ, दिए गए उन्वान में से किसी एक मजमून लिखना। ये जो कंप्यूटर है, मेरा गांव है और किसान है, इसको आप लोग को खुद से करना है, लेकिन अगर एग्ज़ाम के पहले हम देने का कोशिश करेंगे, ठीक है। उर्दू ज़बान के आगाज़, इस पर भी एक निबंध टाइप का लिखना है, इसको भी हम देने का कोशिश करेंगे। अफसाना भोला के बारे में आप क्या जानते हैं, अपने अल्फाज में लिखें, इसको भी हम कोशिश करेंगे, ठीक है। ये सब निबंध टाइप का है, इस सब में समय लगता। अगर हम इसको तैयार करने के चक्कर में रहते तो आपको ये वीडियो समय पर नहीं मिल सकता, लेकिन मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि इसके बाद तुरंत आपके लिए ये वीडियो तैयार करूँ मैं, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को चाहिए कि नहीं चाहिए क्वेश्चन नंबर पचास, इक्यावन और बावन, आप लोग हमें कमेंट कर कर बताइए कि हाँ भैया पचास जो है इक्यावन और बावन आप लोगों को चाहिए कि नहीं चाहिए, तो आप प्लीज़ कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताइएगा, ठीक है। हाँ तो चलिए हम लोग आते हैं सबसे पहले फोर्टी सेवन, फोर्टी एट और फोर्टी नाइन को देख लेते हैं। चलिए ग्रुप सी में हम लोग आ चुके हैं। ग्रुप सी का जो ग्रामर का जो एक ही क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया था, फेल की कितनी किस्में हैं, कौन कौन है, इनमें से किस किन्हीं तीन पर तारीफ लिखना है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको देख कर जाइएगा। फेल की पांच किस्में होती है, फेल मारूफ, फेल मजहूल, फेल लाजिम और फेल मुतदी और फेल नाकस, ठीक है। चलिए तारीफ़ हम लोग दिखा देते हैं, तारीफ़ कैसे लिखना। फेल मारूफ वह फेल जिसका फ़ाल यानी कि काम करने वाला मालूम ना हो, जैसे वह खेलेगा। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यानी है, ये एन नो एन ई, ठीक है, यानी सही कर लीजिएगा।
उसके बाद यहाँ पर फ़ेल लाजिम, वह फ़ेल है जिसका असर सिर्फ फ़ाल तक महदूद रहे, यानी सिर्फ अपने फ़ाल के साथ मिलकर पूरा हो जाता है, जैसे वह आया, ठीक है, इसको लिख लीजिएगा। और तीसरा में हमने दिया है एग्जाम्पल फ़ेल नाकश का। फ़ेल नाकश का मतलब वह फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना नहीं पाया जाता, नाकश यानी मना करेगा, ठीक है, बल्कि होना पाया जाता है, ठीक है। जैसे राम चोर है, है तो है, वह बीमार थी, थी तो थी, ठीक है, नहीं वर्ड का इस्तेमाल नहीं करना है इसमें। तो ये आपका ग्रामर का ये वाला पार्ट कंप्लीट होता है। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका सर सैयद अहमद खां के बारे में आप क्या जानते हैं, अपने अल्फाज में लिखें। तो चलिए देख लीजिए क्या जानते हैं उसके बारे में। सर सैयद अहमद खां दिल्ली के एक मुअज़्ज़ज़ घराने में पैदा हुए। अठारह सौ उनचालीस में उन्होंने अंग्रेज़ी सरकार की मुलाजमत इख्तियार की। सर सैयद अहमद खां ने अलीगढ़ में अठारह सौ सत्तावन में एक स्कूल कायम किया। और उसके बाद लिखा है मैंने अठारह सौ अठहत्तर में सर सैयद अहमद खां को सरकार का सर का खिताब मिला, इसलिए लोग उन्हें सर सैयद के नाम से जानते हैं। मैंने इतना लिख दिया है, आप चाहो तो दो चार लाइन और भी जोड़ सकते हो इसमें, ठीक है, जोड़ लीजिएगा, अच्छा रहेगा। 49 में, ठीक है, उलमा इकबाल के बारे में आपको बोला था लिखने के लिए, क्वेश्चन आपके पास है, देख लीजिएगा। तो आइए उसके आंसर को देख लेते हैं। कह रहा है कि उलमा इकबाल की पैदाइश सियालकोट में हुई, लाहौर में आला तालीम पाई, इब्तिदाई तालीम के ज़माने में से ही शेर कहने लगे थे। इकबाल की आलिम आलिम गैर मकबूलियत और इल्मी मर्तबे से मुतासिर होकर हुकूमत बरतानिया ने उन्हें सर का खिताब अता किया। इकबाल ने शायरी को पैगाम का ज़रिया बनाया था। तो ये था, आप इसमें चाहो अगर आपको और भी कुछ मालूम है इकबाल के बारे में तो दो चार लाइन अपने तरफ से भी जोड़ सकते हो। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सभी दोस्तों को हेल्प कीजिए, ठीक है। अपने कौम की, अपने इस्लाम की और अपने धर्म की सभी लोगों को हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। तो आप लोग भी हेल्प कीजिए, सभी को हेल्प कीजिए, सभी को शेयर कीजिए, जिसका भी उर्दू है बाबू। मॉडल प्रश्न पत्र से मैंने ये वीडियो बनाया है, काफ़ी मेहनत लगी है, तो इस वीडियो को दोस्तों को तक भेजिए ताकि सदका जारिया बन सके, ठीक है। आप लोग फॉरवर्ड कीजिए आगे, ठीक है, ये समझकर फॉरवर्ड, ये मत जलिए मत किसी से, ठीक है। आप लोग में एक चीज़ करता है, आप लोग जलन फील करते हो, यानी आप पढ़ लिए आपके मित्र नहीं पढ़ेंगे, आपके दोस्त नहीं पढ़ेंगे, ऐसा मत कीजिए बाबू। वो पास हो जाएगा तो उनकी दुआएं लगेगी आपको, ठीक है। तो जो कोई भी है उसको शेयर कीजिए कि हाँ भाई ये वीडियो देख लो, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, model paper से ये वाला वीडियो आया है, ठीक है। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे WhatsApp group का लिंक आपको मिलेगा, उस लिंक को जल्दी से जा कर के ज्वाइन कर लीजिए अपने उर्दू वाले ग्रुप को, ठीक है। बाकी 10 वाला ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वो मेरे नंबर पे संपर्क करोगे तो वहाँ से ज्वाइन हो जाएगा, दोनों ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके अलावा आप लोग को प्लेलिस्ट पे जाना है, प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे आपको आपका वीडियो सारा वहीं पे अवेलेबल रहेगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.